अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, welcome है आप सबका मेरे कुकिंग चैनल Taste Infinite में। आज हम बनाने जा रहे हैं Khatta Meetha karela। वैसे करेला तो एक बहुत ही हेल्दी वेजिटेबल है, जिसे बच्चे बड़ों सबको खाना चाहिए, लेकिन इसके कड़वेपन की वजह से हम इसे खा नहीं पाते। लेकिन आज मेरे इस बताए हुए तरीके से अगर आप करेले को बनाएंगे तो यकीन मानिए इसे बच्चे भी ज़रूर खाएंगे और इसके न्यूट्रिशन के फ़ायदे उठाएंगे। तो चलिए चलते हैं प्रोसेस की तरफ। मैंने यहाँ पर दो करेले लिए हैं, ये करीब 200 ग्राम्स हैं। हम इसके स्किन को पहले पील कर लेंगे, इसलिए ताकि इसके कड़वेपन को हम कम कर सकें। देखिए इस तरह से पीलर की मदद से करेले की स्किन को पील कर लें। फिर इसको बीच में से काट कर इसके बीजों को हम अलग कर लेंगे। देखिए इस तरह से। कुछ लोग इसे बीज के साथ भी पकाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इसके बीज को निकाल लेंगे।
इसको फाइनली चॉप कर लें।
फिर इसको अच्छी तरह से पानी में धो लेंगे और इसे हम एक बर्तन में लेकर करीब आधा जग पानी इसमें डालेंगे। आधा जग या इससे ज़्यादा भी आप इसमें डाल सकते हैं। और दो टेबलस्पून नमक। फिर हम यहाँ करेले को सॉफ्ट होने तक इसे पकाएंगे। देखिए यहाँ पर ये करेला हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। यहाँ पर हमें पानी और नमक की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है। अब हम यहाँ पर ये एक्स्ट्रा पानी जो है इसे डिस्कार्ड कर देंगे और करेले को अलग कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल लेंगे। इसको अच्छी तरह से गर्म होने के बाद हम इसमें ज़ीरा डालेंगे।
जब ज़ीरा स्प्लेटर करने लगे फिर हम इसमें डालेंगे क्रश्ड लहसुन करीब एक टेबलस्पून। इसको भी अच्छी तरह से भून लें जब तक इसका रंग लाल ना हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज करीब एक कप। इसको भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे सॉल्ट हाफ टी स्पून, क्योंकि पहले ही करेले में नमक है तो हम यहाँ पर सिर्फ मसाले के हिसाब से नमक डालेंगे। फिर टर्मरिक पाउडर ये भी हाफ स्पून,
कश्मीरी लाल मिर्च करीब एक टीस्पून, या आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं। इन सारे मसालों को भूनने के बाद टैमरिंड पल्प हाफ कप, फिर हम इसमें डालेंगे जैगरी वन टेबलस्पून। हम इसमें अब डालेंगे हमारे जो गले हुए करेले हैं उनको। इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और करीब टेन मिनट्स के लिए धीमी आंच पर हम इसे पकने के लिए रखेंगे। अब दस मिनट के बाद ये हमारे करेले सर्व करने के लिए बिल्कुल ही तैयार हैं। करेलों में आयरन, पोटेशियम और फास्फोरस की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ये एंटीऑक्सीडेंट से रिच होते हैं, तो इसलिए डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। इनको आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। मेरी इस रेसिपी को आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपके करेले कैसे बने। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.